Hello friends, welcome back my YouTube channel technical Mustak. Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यदि आपके Redmi Note 8 में यदि वन साइड कनेक्टेड प्रॉब्लम आती है, मतलब आप ईयरफोन कनेक्ट कर रहे हैं या तो इसका लेफ्ट काम कर रहा है या फिर राइट काम कर रहा है, दोनों में से अगर एक काम कर रहा है तो हम उस प्रॉब्लम को किस तरीके से सोल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। अगर दोस्तों आपने इसका सीसी बोर्ड भी चेंज करके देख लिया, मेन पत्ता भी चेंज करके देख लिया, उसके बाद भी नहीं हो रहा है, और अगर आप ये चेंज नहीं करना चाहते हैं तो भी उसका solution मैं आपको कंप्लीट इस वीडियो में बताने वाला हूँ। दोस्तों सिर्फ एक जंपर बताऊंगा, सिर्फ एक जंपर, और जो भी छोटा सा जंपर होगा उस जंपर को हम लगाकर इस प्रॉब्लम को कैसे सोल्व कर सकते हैं। लेकिन उस जंपर की एक कमी है, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप प्रॉपर सही ढंग से इसको रिपेयर करना चाहते हैं तो किस तरीके से रिपेयर कर सकते हैं, तो दोस्तों हम यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देख सकते हैं ये है हमारा इसका कनेक्टर, ठीक है। इसमें जो ये कनेक्टर है और दोस्तों इसकी जो ये वाली पिन है वो है हमारे इसकी लेफ़्ट साइड की पिन, ठीक है। जो हमारे ईयरफोन के अंदर लेफ़्ट साइड का स्पीकर होता है उसकी लाइन ये है, और उसके बाद में जो ये वाला पिन है ये है इसकी राइट साइड का, ठीक है। अगर दोस्तों आपके राइट साइड में प्रॉब्लम आती है स्पीकर में तो इस लाइन को ट्रेस कीजिए, अगर लेफ़्ट साइड में आती है तो इस वाली लाइन को ट्रेस कीजिए। अब मैं आपको बताऊं कि ये लाइन हो जाती कहाँ पर। मैं अपना टाइम बचाने के लिए दोस्तों इसमें पहले से थोड़ा सा ड्रॉ करके रखा है ताकि आपको कम टाइम में अच्छी चीज़ समझा सकूँ, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों ये हमारे इसकी लेफ़्ट वाली लाइन आती है ऊपर की तरफ, देख सकते हैं इस वाले में जाती है। उसके बाद दोस्तों हमारी ये वाला, देख मैं कलर चेंज कर लेता हूँ, ठीक है। इस वाले पॉइंट पर यहाँ पर आती है, उसके बाद इस वाले क्लस्टर में आती है, उसके बाद इस वाले पॉइंट पर आती है, उसके बाद इस पॉइंट से बाहर निकलती है, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों हमारे यहाँ पर ये डायोड लगा है, इस डायोड के इस वाले पॉइंट पर आती है और उसके बाद इस वाले पॉइंट पर आती है, उसके बाद इस वाले पॉइंट पर जाती है। अब दोस्तों मैं आपको बताऊं कि अगर आपका ये वाला रजिस्टर निकल जाता है तो भी आपका इसमें लेफ़्ट या राइट काम नहीं करेगा। तो आपको क्या करना है, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। अगर शॉर्टिंग आपको चेक कर लेना, अगर शॉर्टिंग आ रही है तो फिर आपको जो ग्राउंड से कनेक्ट है, जैसे एक ये वाला, इसको हटाकर देख लीजिए, इसको हटाकर देख लीजिए। अगर आपको यहाँ पर शॉर्टिंग नहीं आ रही है तो डायरेक्ट क्या करना है, इस वाले के रजिस्टर से जंपर उठाना है और डायरेक्ट अपने लेफ्ट साइड के इस पे लगा देना, आपका स्पीकर वर्क कर जाएगा। लेकिन इससे भी एक जंपर solution और है, ये तो मैं आपको कंप्लीट सही तरीके से रिपेयर करना बता रहा हूँ, ठीक है। और उसी तरीके से इसकी जो राइट वाली लाइन है वो राइट वाली लाइन आती है हमारे इस तरफ, ठीक है, इसमें आती है। अगर दोस्तों आपका ये रजिस्टर ख़राब हो जाता है तो भी आपका इसमें राइट काम नहीं करेगा, इसलिए आपको इसके ऊपर जंपर कर सकते हो अगर ख़राब हो जाता है। और उसी तरीके से इस पर भी जंपर कर सकते हो, ये भी एक लाइन में। और अगर दोस्तों शॉर्टिंग नहीं आ रही तो आप इससे जंपर उठाइए और डायरेक्ट अपने राइट साइड पर लगा सकते हैं, तो भी आपका इसमें स्पीकर वर्क करेगा राइट साइड का। अब दोस्तों मैं आपको बताऊं, पहले इसकी लाइन को थोड़ा समझा देता हूं, उसके बाद एक वो जंपर बताऊंगा जिससे आप एक जंपर करते हैं इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले देखो मैं आपको अच्छे से रिपेयर करने के लिए बताऊं, जो इधर से जब आप काउंट करोगे तो तीन नंबर पिन पे तो आती है हमारी इसकी राइट वाली लाइन, और इधर तीन चार पाँचवें नंबर पर आती है इसकी लेफ़्ट वाली लाइन, ठीक है। और इसी तरीके से हमारे इस मेन कनेक्टर पर आ जाती है। मेन कनेक्टर पर इधर तीन नंबर पे तो आती है, तीन नंबर पे तो आ रही है हमारी राइट वाली, और इधर पाँच नंबर पे आ रही है हमारी इसकी लेफ़्ट वाली लाइन। और वो हमारे इन कैपेसिटर कैपेसिटर से होते हुए हमारी इस ऑडियो कंट्रोलर आईसी में जा रही है। ऑडियो कंट्रोलर आईसी कहाँ है? ये वाली जो आईसी है वो ये है हमारी इसकी audio controller IC. Audio controller IC में इस वाले पॉइंट पर तो लेफ्ट आते हैं और इस वाले पॉइंट पर राइट आता है, ठीक है। इस तरीके से होता है। अब दोस्तों मैं आपको एक जंपर बताऊं, एक जंपर आपको करना है, अगर या तो आपका लेफ्ट काम नहीं कर रहा है या फिर राइट, दोनों में से अगर एक काम नहीं कर रहा है तो आपको क्या करना है, इन दोनों पॉइंट को आपस में शॉर्ट कर देना। एक जंपर इधर लगाना है और एक जंपर इधर लगाना है, इन दोनों को आपस में जंपर की मदद से शॉर्ट कर देना है, जिससे आपका स्पीकर वर्क करने लगेगा दोनों, चाहे कोई सा भी काम नहीं कर रहा तो ऑटोमेटिक करने लग जाएगा। लेकिन दोस्तों इसका प्रॉब्लम क्या रहता है, देखो अगर एक स्पीकर का पावर दो स्पीकर में दे दिया जाए तो उतना बेस नहीं रहता है, जितनी दमदार आवाज़ आनी चाहिए उतना नहीं आते हैं, लेकिन इतना महसूस नहीं होता है, चल जाता है इस जंपर के द्वारा, ठीक है। इससे क्या है, एक स्पीकर की सप्लाई दोनों में मिल जाती है तो हमारा दोनों स्पीकर काम करने लगते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप इसमें इस प्रॉब्लम को आसानी से सोल्व कर सकते हैं। आई होप दोस्तों जो मैंने बताया और समझाया वो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। दोस्तों मिलते हैं यार इसी तरह के इंटरेस्टिंग और हेल्पफुल वीडियो के साथ। तो तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।